वह एकमत समर्पण का है। और जिन्होंने भी जाना है उन्होंने वही कहा है। कभी कभी तो ऐसा हुआ है कि संकल्प से चलने वाले लोगों ने भी अंत में यही कहा है। चले संकल्प से, पहुंचे समर्पण से। बुद्ध के साथ यही हुआ। क्षत्रिय का खून था, समर्पण आसान नहीं। क्षत्रिय को संकल्प आसान है। लड़ सकता है, मिट सकता है, झुकना उसे नहीं आता। टूट जाना सुगम है, झुकना बड़ा दुर्गम। सारी शिक्षा दीक्षा, संस्कार क्षत्रिय के, वह भी राजपुत्र के संघर्ष के समर्पण के नहीं हो सकते, संघर्ष के ही होंगे। तो बुद्ध ने छह वर्ष तक अथक तपश्चर्या की। जो जो कहा है शास्त्रों में सब पूरा किया। थोड़ा ज्यादा ही पूरा किया। जितना कहा था उससे भी अति की, क्योंकि कहीं चूक न जाए, कहीं यात्रा अधूरी न रह जाए। गुरु थक गए। जिन गुरुओं के पास बुद्ध गए, उन्हीं गुरुओं ने कहा कि हम तुमसे अब कुछ भी कह नहीं सकते, क्योंकि जो भी तुमसे हमने कहा करने को, तुमने उसे जरूरत से ज्यादा किया। ऐसा शिष्य पाना दुर्लभ है। साधारणतः गुरुओं को कठिनाई नहीं आती, क्योंकि शिष्य कभी वह करते ही नहीं जो गुरु कहता है। करते भी हैं तो उतना नहीं करते जितना गुरु कहता है। इसलिए सुविधा बनी रहती है गुरु को कि तुमने किया ही नहीं। अगर नहीं पाया तो विधि गलत है, यह मत समझना। जब किया ही नहीं तो तुम ही गलत हो। बुद्ध से यह कहना आसान न था। जो कहा था उसे उन्होंने रत्ती रत्ती जरूरत से ज्यादा पूरा किया था। गुरुओं ने हाथ जोड़ लिए। उन्होंने कहा कि इससे ज्यादा अब हमारे पास कुछ है नहीं। और बुद्ध सस्ते में राजी न थे। छोटी मोटी उपलब्धि को कोई मूल्य न देते थे। परमात्मा को ही जानना था। और परमात्मा को भी ऐसे नहीं जानना था कि वह दूर खड़ा हो और हम दूर खड़े हों। उसे भी ऐसा जानना था कि वह हमारा अंतरतम हो। तभी तो जानना जानना है। ऐसा देख लिया आंख भरकर, कौन जाने सपना हो। आंख तो सपने को भी सच मान लेती है। उसकी आवाज सुन ली कानों से, कौन जाने सपना हो। क्योंकि सपने में भी तो आवाज सुनी जाती है। नहीं, यह कोई जानना जानना न हुआ, ये तो परमात्मा भी माया का ही हिस्सा हुआ। जानना है अंतरतम की भांति, बाहर नहीं, इंच भर की दूरी को सुविधा नहीं है। अपने स्वरूप की तरह जानना है, तभी जानने पर भरोसा होगा। जो आंख के पीछे छिपा है और देखने वाला है, देखने वाले देखने से भी तो मैं प्रकाश नहीं हो गया। ये भी सब मन का ही खेल है। प्रतिमाएं उठी होंगी परमात्मा की, लेकिन बुद्ध ने कहा कि नहीं, प्रतिमाएं नहीं।